छोटे मोटे घरेलू काम करने के दौरान हम कभी न कभी जलने का शिकार ज़रूर हुए होंगे। कभी गर्म तेल से जल सकते हैं, कभी गर्म पानी से, कभी रोटी के भाप से या कभी कभी गरम गरम चाय से। तो अगर आप भी इनमें से किसी भी चीज़ से अगर आप जल गए हो तो आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, और साथ ही साथ जो लोग जले हुए हैं, जिनको निशान हो गया है, वो किस तरीके से जले हुए निशान को ख़त्म कर सकते हैं, आज हम उन सभी के बारे में एक आसान उपाय बताएँगे। तो वीडियो पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आने पर चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो welcome friends, Drx Abhilasha IMS BHU के चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो सबसे पहला जो घरेलू उपाय है वो है ठंडा पानी। जी हाँ, जहाँ पे भी आप जले हैं, चाहे हाथ हो पैर हो, आपको लगातार वहाँ पे ठंडा पानी गिराना है करीबन 15 से 20 मिनट तक। ध्यान रखिएगा, मैंने बर्फ़ नहीं बोला है, ठंडा पानी बोला है। तो आप लोगों में से ये मत सोचिएगा कि ठंडा पानी है तो हम बर्फ़ भी रगड़ देंगे, नहीं, बर्फ़ नहीं रगड़ना है, सिर्फ और सिर्फ ठंडे पानी का ही सेवन करना है। यानी कि जहाँ पे आपका जो पार्ट जला हुआ है वहाँ पे आपको लगातार ठंडा पानी गिराना है और उसके बाद हल्के साबुन से उसको धुल के अच्छे से सूखे कपड़े से हल्के से दबा के नहीं, आराम आराम से उसको पोंछ लेना है और उसके बाद एंटीबायोटिक क्रीम लगाना है। सेकंड उपाय है शहद। जी हाँ, हनी अपने मीठे स्वाद के अलावा शहद का बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन घरेलू उपाय होता है जलने में। आप इसको आसानी से यूज़ कर सकते हैं। करना क्या है कि आपको शहद लेना है और जहाँ जला हुआ पार्ट है वहाँ पे आसानी से अपने हल्के हाथ से वहाँ पे लगा देना है, क्योंकि इसमें मौजूद होता है एंटी फंगल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण, जो कि चुटकियों में मामूली जलन को ठीक कर देता है। और साथ में शहद हमारे स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो जो स्किन पे दाग होते हैं ना, वो अगर आप शहद का इस्तेमाल करेंगे तो वो दाग के निशान भी ख़त्म हो जाते हैं। नेक्स्ट उपाय है एलोवेरा। एलोवेरा तो समझ लीजिए स्किन के लिए वरदान है। आपको स्किन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो, आप एलोवेरा का बेझिझक इस्तेमाल कर सकते हैं। करना क्या है कि एलोवेरा का जो जेली वाला पार्ट होता है, जब आप एलोवेरा को चाकू से या नाइफ से कट करते हैं तो अंदर एक जेली नुमा पार्ट होता है ना, उस जेली नुमा पार्ट को लगाना है। ध्यान रहे, आप अगर एलोवेरा का फ्रेश प्लांट यूज़ करते हैं तो वो ज़्यादा बेटर होगा एज़ कंपेयर अगर आप एलोवेरा का क्रीम इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि जो नेचुरल चीज़ें होती हैं उनकी बात ही अलग होती है। तो आप अगर एलोवेरा के जेली वाले पार्ट को और अगर उसके साथ आप शहद में मिक्स कर ले रहे हैं तो वो और भी ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि ये होता है एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होता है इसके अंदर, जो कि काफ़ी ज़्यादा सूजन जो हो जाते हैं जलने के बाद उनसे ख़त्म होते हैं। प्लस जो लोग जलने के बाद नहीं होता निशान हो जाते, मतलब जहाँ पे जला वो तो ठीक हो गया लेकिन वहाँ के निशान रह गए, दाग रह गए, धब्बे रह गए, तो उस दाग धब्बों को ख़त्म करने के लिए भी अगर आप एलोवेरा के जेली को लगातार इस्तेमाल करते हैं, उस जगह पे लगाते हैं, तो एलोवेरा क्योंकि ठंडा है तो वो सूथिंग इफ़ेक्ट भी करता है, कूलिंग इफ़ेक्ट भी करता है और हमारे प्रभावित क्षेत्र जो होते हैं ना उनको दाग धब्बों रहित बनाता है। तो एलोवेरा बेस्ट है। नेक्स्ट है विनेगर यानी कि सिरका। जले हुए जगह पे आपको विनेगर जो है यूज़ करने से काफ़ी ज़्यादा अच्छा इफ़ेक्ट मिलता है, क्योंकि ये जो होता है वो एक एंटीसेप्टिक एस्ट्रिंजेंट के रूप में काम करता है। आपको करना क्या है कि विनेगर लेना है एक पार्ट और उतना ही पार्ट आपको वाटर ऐड करना है, यानी कि आप कह सकते हैं कि अगर आपने 25 एम एल विनेगर लिया है तो आपको 25 एम एल पानी मिलाना है और उसको अच्छे से मिक्स करना है और उसके बाद साफ़ कपड़े का जो है उपयोग करते हुए उसको लगातार वहाँ पे लगाना है, ठीक है। इससे क्या होगा कि जो आपका जो जलन हो रहा है जहाँ पे जलने के कारण वो जल्दी से जल्दी ख़त्म होता है, साथ ही साथ ये काफ़ी ज़्यादा सूथिंग इफ़ेक्ट देता है और दर्द भी बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। और अगर ऐसा दर्द कम नहीं हो रहा, बहुत ज़्यादा जलन हो रहा है, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, तो ये जो कपड़े में आप जो लगातार उसको कॉटन के क्लॉथ में जो लगातार रख रहे हैं विनेगर और वाटर के घोल को, उसको कपड़े को लगातार चेंज करते रहना है। इस तरीके से ये जल्दी इफ़ेक्ट करेगा। नेक्स्ट उपाय है कच्चा चावल और कच्चा तिल। कच्चा चावल लेना है, कच्चा चावल बासमती का चावल नहीं लेना है, जो टूटे हुए चावल होते हैं वो वाले चावल लेने हैं और साथ में कच्चा तिल लेना है, सॉरी काले तिल लेना है। काले तिल को और कच्चे चावल को लेके अच्छी मात्रा में, मतलब आधा भाग वो आधा भाग वो, दोनों को लेके अच्छे से पीस लेना है और उसको लगातार तीन दिनों तक जहाँ पे जला हुआ है ना वो स्किन पे लगाना है। और इस बीच पे क्या करना है कि आपको जहाँ पे भी जला हुआ है, जैसे हाथ में जला हुआ है, तो वो वाली जगह पे आपको पानी नहीं टच करने देना है। इस तरीके से क्या होगा कि वो जो स्किन है ना वो वैसे ही वहाँ पे पपड़ी आने लगेगा और जब स्किन पे पपड़ी आने लगे यानी कि वो जगह वो जलन ठीक हो रहा है, तो वो पपड़ी आने लगेगा और अपने आप जो जलन है वो ख़त्म हो जाएगा। और बाद में फिर आप इसको जो है जो दाग होते हैं जलन के उसको एलोवेरा जेली वगैरह के साथ यूज़ करके ख़त्म कर सकते हैं। नेक्स्ट उपाय है एंटीबायोटिक क्रीम। अब तो ऐसा कोई बीमारी ही नहीं है जिसकी दवा नहीं हो, तो एंटीबायोटिक क्रीम जैसे कि बैकीट्रेसिन हुआ, नियोस्पेरिन हुआ, बर्न हील हुआ, ये सारे एंटीबायोटिक क्रीम बहुत आसानी से आपको मिल जाएंगे मेडिकल स्टोर पे। आपको वो लेना है, साथ ही जहाँ पे जलन हुआ है उसको अच्छे से साफ़ करके वहाँ पे वो एंटीबायोटिक क्रीम लगा लेना है। और जब तक आपको दाग हो तब तक आपको एंटीबायोटिक क्रीम का इस्तेमाल करते रहना चाहिए ताकि वो जो निशान होते हैं ना वो ख़त्म हो जाए। तो एंटीबायोटिक क्रीम भी बेस्ट ऑप्शन है। अब बात करते हैं जलने पर क्या नहीं करना चाहिए। बहुत सारा मिथ्य भरा हुआ है कि जलने पर ये ये करना चाहिए, लेकिन एक्चुअली में जलने पर क्या नहीं करना चाहिए ये किसी को नहीं पता। तो चलिए आगे डिस्कस करते हैं।
शॉर्ट में ही सबसे पहला तो बर्फ़। बहुत लोगों के घर में देखा होगा कि जहाँ पे जले वहाँ पे तुरंत लेके बर्फ़ रगड़ दिए। नहीं, बर्फ़ रगड़ने से क्या होगा कि वो जलन, जलने वाला जो जगह होगा ना वो और ज़्यादा फफूंदे हो जाएंगे, वहाँ पे छाले पड़ जाते हैं। तो बर्फ़ का इस्तेमाल आपको नहीं करना है। बर्फ़ की जगह आपको करना है सिर्फ और सिर्फ ठंडा पानी, नॉट बर्फ़। सेकंड है टूथपेस्ट। बहुत जगह भी यही है कि आपको जल गए कहीं पे तुरंत टूथपेस्ट लगा दो। जी नहीं, टूथपेस्ट लगाने से वो और ज़्यादा प्रभावित जो जगह होता है ना वो और ज़्यादा ख़राब हो सकता है, वहाँ पे और ज़्यादा छाले पड़ सकते हैं, क्योंकि उसमें नमक होता है। तो जले पे जब आप नमक छिड़कोगे तो सोच लो आपका क्या हाल होगा। तो टूथपेस्ट ये भी नहीं लगाना चाहिए। तीसरा है नारियल का तेल। नारियल का तेल बहुत लोग का कहना है कि आ, मतलब जल गए तो नारियल का तेल इस्तेमाल कर ले। जी नहीं, नारियल का तेल इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर आप बहुत ज़्यादा जले हुए हैं तो जो कपड़े वपड़े मतलब एकदम जला हुआ शरीर है तो वहाँ पे आप नारियल के तेल और चूने का पानी मिलाकर वो कपड़े वगैरह खींचने में वो थोड़ा हेल्प कर सकते हैं नारियल के तेल का। लेकिन वैसे आपको नारियल का तेल नहीं लगाना चाहिए। नारियल के तेल की जगह आप एलोवेरा जेल लगा सकते हैं, हनी लगा सकते हैं और कच्चे चावल और काले तिल का वो लेप लगा सकते हैं। और नेक्स्ट है धूप। आपको जले हुए स्थान को धूप से बचाना होता है। अगर आप मान लीजिए बाहर जा भी रहे हैं तो वो जो जला हुआ पार्ट है उसको आपको ढक के रखना है कपड़े से, ताकि वो धूप के संपर्क में नहीं आए। अगर वो धूप के संपर्क में आता है तो वो और ज़्यादा आपको ख़राब करेगा। तो इस तरीके से वो जो जले हुए जगह है ना वो और ज़्यादा छाले नुमा होते रहेंगे, उसके अंदर जलन ज़्यादा होगा, दर्द ज़्यादा होगा, तो आपको धूप से भी बचाना होगा। तो मुझे ऐसा आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.